निर्यातक संगठन ने केंद्र सरकार से बेहतर घरेलू उत्पादन की संभावना को देखते हुए गैर बासमती सफ़ेद, कच्चे चावल के निर्यात पर लगे प्रतिबंध को यथाशीघ्र वापस लेने और सेला चावल के निर्यात को शुल्क मुक्त करने का आग्रह किया है। संगठन का कहना है कि पिछले एक साल से अधिक समय से सफ़ेद चावल के व्यापारिक निर्यात पर रोक लगी हुई है और सेला चावल पर 20 प्रतिशत का निर्यात शुल्क लागू है। सरकार ने यह दोनों निर्णय घरेलू प्रभाग में सामान्य श्रेणी के चावल की आपूर्ति एवं उपलब्धता बढ़ाने और कीमतों में तेजी पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से लिया था। अब स्थिति काफी सामान्य तथा नियंत्रण में है, जबकि चावल का अगला उत्पादन भी नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचने की उम्मीद है। निर्यातक संगठन के अनुसार चावल के निर्यात की स्थिति को जुलाई 2023 से पूर्व के स्तर तक पहुंचाने का सही समय आ गया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भारतीय चावल की अच्छी मांग बनी हुई है और इसका फायदा उठाने का अवसर दिया जाना चाहिए। स्वयं सरकार के पास चावल का विशाल स्टॉक मौजूद है और आंतरिक खाद्य सुरक्षा के लिए कोई खतरा नहीं है। 2024 से 25 के सीजन में चावल का विशाल अधिशेष उत्पादन हो सकता है और यदि इसमें से कुछ भाग का निर्यात किया गया तो घरेलू बाजार पर उसका कोई प्रतिकूल असर नहीं पड़ेगा। भारत से वित्त वर्ष 2022 से 23 में 222 लाख टन चावल का रिकॉर्ड निर्यात हुआ था, जो 2023 से 24 में घटकर एक सौ सत्तावन लाख टन पर अटक गया। यदि तत्काल सफ़ेद चावल के शिपमेंट की अनुमति नहीं दी गई तो 2024 से 25 में चावल के कुल निर्यात में और भी कमी आ सकती है। चालू वित्त वर्ष की पहली छमाही समाप्त होने वाली है। Bureau report, Market Times TV.